दोस्तो स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में मैं हुजानवी महरा आपके साथ और आज हम करेंगे फ्रेजल वर्ब्स आज जो bring वर्ब है उससे बने वए फ्रेजल वर्ब्स को हम पढ़ेंगे उनके मीनिंग्स को जानेंगे और मैं आपको learn भी करवाओंगी साथ के साथ तो bring जैसे जो वर्ब है उसका क्या मतलब होता है लाना तो इससे बने वह जितने भी फ्रेजल वर्ब्स हैं वो पढ़ लेते हैं पहला जो bring से बना है वो है bring along along का मतलब क्या होता है साथ, साथ में लाना, bring का मतलब हो गया, साथ में लाना, किसी को साथ में लाना, किसी चीज को साथ में लाना, किसी इंसान को साथ में लाना, sentence क्या बनेगा, next time please bring along your son, या फिर next time please bring along your husband in the party साथ में लाना अगली बार अपने बेटे को या अपने husband को तो ये बन गया आपका bring along से sentence next है आपका bring down bring down का मतलब क्या होता है देखिए लाना, नीचे लाना, किसी को नीचे ले आना उसके level से नीचे ले आना, उसकी position से कुछ उसको नीचे ले कर आना तो वो ही हो गया bring down, इसका sentence क्या बनेगा the sting operation brought down the current cm जो sting operation किया गया था उसकी वज़े से क्या हुआ जो cm थे उनकी position से उनने नीचे ले आया गया या फिर उनके level से वो नीचे आ गये, कुछ उनकी position को नुक्सान हुआ जिसकी वज़े से वो नीचे गिर गये अपने level से next हो गया आपका bring forth देखे, forth का मतलब होता है आगे, further तो bring forth मतलब आगे लाना, आगे कुछ produce करना आगे किसी चीज का जन्म होना, उसको present करना तो bring forth से आपका sentence बनेगा कि unemployment brings forth poverty unemployment जो है, मतलब जहां jobs की कमी हो रहे के कारण ही जो poverty है, उसका जन्म होता है गरीबी का जन्म होता है brings forth, मतलब as a result किसी चीज को लाना, produce करना वो हो गया आपका bring forth next है bring forward, forward मतलब आगे कुछ आगे लाना, आगे present करना, तो क्या होगा present करने के लिए sentence बन गया कि the police officer asked to bring forward all the witnesses मतलब police officer ने कहा कि जितने भी आपके जो साक्षी है या फिर हम कहते हैं गवा है, उनको आगे पेश किया जाए उनको लाया जाए, ठीक है bring out का क्या मतलब होता है bring out का भी मतलब होता है out का मतलब हमें पता है बाहर निकाल कर लाना, कुछ बाहर निकाल कर present करना, public के सामने present करना तो sentence ये बनेगा कि he brought out all the relevant facts of the case in front of the judge या फिर in front of the police officer, तो उसने क्या किया, सब के सामने present किया, जितने भी आपके important facts थे case के, उनको सब के सामने उसने present किया, judge के सामने या फिर present किया, police officer के सामने present किया, तो ये हो गया आपका bring out, अच्छा, bring out का हमने क्या बनायाता है, sentence में brought out हो गया तो third form हो गया, ठीक है last आपका bring up, bring up मैंने आपको last video में भी बताया था कि bring up का मतलब होता है पालन पोशन करना, किसी को उसका लालन पालन करना तो bring up से क्या मतलब हो गया to raise children, बच्चों का लालन पालन करना sentence क्या बनेगा she was brought up in Delhi या फिर she was brought up by her grandmother, उसका जो लालन पालन था उसकी ग्राइन मदर दोरा किया गया तो दोस्तो ये आज मैंने bring से बने वो जितने भी important phrasal verbs हैं, वो ही बताया है देखे, सारे phrasal verbs नहीं करेंगे हम वो ही करेंगे phrasal verbs जो exam में आते हैं, repeat होते हैं किसी ना किसी exam में repeat हो चुके हैं दोस्तो मैं वही आपको phrasal verbs कराऊंगी क्योंकि हमें क्या है, smart work करना है बजाय कि हम line से सारे phrasal verbs करें और आप उनका रटा मारे, मैं ये नहीं चाती हूँ तो दोस्तो इनको tricks के साथ याद करना सीखे, इनके हिंदी के मतलब को पहले जानिए और फिर इनको sentence में लाने की कोशिश करिए दोस्तो एक चीज और कहूंगी मैं कि इन phrasal verbs को आप note कर लिया कीजिए और कोशिश करा कीजिए कि आप इनसे खुझ से अपने आप sentences बनाए दोस्तो मिलेंगे हमारे next वीडियो में और नए phrasal verbs के साथ तब तक के लिए, bye bye, take care, see you all and love you all